हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome to Manraj classes. आज की डेट है ग्यारह अगस्त दो हज़ार बाईस। तो देख लेते हैं कौन कौन से currentaffairs आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। जो हमारा पहला आर्टिकल होगा वो उसका नाम है ExerciseVajraPrahar के बारे में, दूसरा आर्टिकल HIMDroneathonProgramme के बारे में, और तीसरा आर्टिकल हमारा होगा आ, क्या नाम A G M eighty eight HARM missile के बारे में, चौथा आर्टिकल हमारा होगा LangyaHenipavirus के बारे में, पांचवा Vasculitis के बारे में, ये एक तरह की बीमारी है, और छठा आर्टिकल होगा हमारा KatchalIsland के बारे में, और सातवां BhitarkanikaNational Park के बारे में। आगे बढ़े इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, प्लीज हमारे चैनल को चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको important updates time to time मिलते रहे। तो बढ़ते हैं हमारे पहले आर्टिकल की तरफ जिसका नाम है ExerciseVajraPrahar. ExerciseVajraPrahar क्यों न्यूज में आई? देखिए अभी क्या हुआ है, इसका thirteen edition thirteen edition conduct हुआ है ExerciseVajraPrahar का। कहाँ पे कंडक्ट हुआ है? हिमाचल प्रदेश के जो बखलो जगह है, बखलो डिस्ट्रिक्ट है, वहां पे कंडक्ट हुआ है। ये वज्र प्रहार दो हज़ार बाईस कंडक्ट हुआ है। ठीक है, किसके बीच में जो बीच में होती है, इंडिया की जो फोर्सेज है और यू एस ए की जो मिलिट्री फोर्सेज है उसके बीच में कंडक्ट होती है। कहने का मतलब क्या है, मिलिट्री एक्सरसाइज है। यहाँ पे दो तीन क्वेश्चन बन जाते हैं। पहला तो एक कहाँ पे कंडक्ट हुई, हिमाचल में कंडक्ट हुई, ठीक है, हिमाचल में बखलो में कंडक्ट हुई, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन कि किन किन के बीच में कंडक्ट होती है, इंडिया के बीच में और यू एस ए के बीच में कंडक्ट होती है। तीसरा क्वेश्चन आपका बन जाता है कि ये कौन सी एक्सरसाइज है, मिलिट्री एक्सरसाइज है, नेवी एक्सरसाइज, नवल एक्सरसाइज है, कौन सी एक्सरसाइज है। तो यहाँ पे तीन क्वेश्चन थे, वन लाइनर ही बन गए। तो हमने क्या जाना कि मिलिट्री एक्सरसाइज है, दूसरा इंडिया और यू एस ए के बीच में कंडक्ट होती है, तीसरी बात कहाँ पे कंडक्ट हुई, हिमाचल प्रदेश। और हाँ, ये अल्टरनेटिवली कंडक्ट होती है, एक बार आपकी यू एस ए में होगी, एक बार आपकी इंडिया में होगी, इस तरह से कंडक्ट होती है अल्टरनेटिवली। तो ExerciseVajraPrahar कि किसके बीच में होती है, इंडिया और यू एस ए के बीच में। तो इसका एम यही है कि दोनों इस एक्सरसाइज को कंडक्ट करने का एम ये है कि इंटर ऑपरेटिबिलिटी को इम्प्रूव किया जा सके दोनों ही फोर्सेस के बीच में, जो दोनों कंट्रीज की फोर्सेज है उनके बीच में इंटर ऑपरेटिबिलिटी को इम्प्रूव किया जा सके। इंटर ऑपरेटिबिलिटी ये है कि दोनों एक दूसरे के साथ अगर कोई एक ज्वाइंट मिशन चलाए तो एक दूसरे का साथ कैसे देंगे, एक दूसरे को कैसे समझेंगे, एक दूसरे के मतलब हर चीज़ें कि वो कैसे काम करते हैं, उनके तरीके से काम करना है। यू एस ए हमारे तरीके को अपना काम करे, हम यू एस ए के तरीके को अपना के काम करें। जो उनकी मशीनें हैं वो मशीनें जो है, मान लीजिए हाई टेक मशीन है, उनको हम चलाना जानते हैं। ऐसा ना हो कि हमने ज्वाइंट एक्सरसाइज तो शुरू कर दी और किसी अगर मान लीजिए कोई लड़ाई हो, हो गई, युद्ध छिड़ गया, तो उसमें जो यू एस ए की जो इक्विपमेंट्स है, ये मशीन है, ये जो भी चीज़ है, तो उन्हें हम चलाना ना जानते हो। तो यही होता है कि हम इंटर ऑपरेटिबिलिटी इंटर ऑपरेटिबिलिटी बढ़ा रहे हैं। That means हम उनके इक्विपमेंट हम चलाना जानते हो, हमारे इक्विपमेंट वो चलाना जानते हो, उनके साथ हम कोलेबरेट कर सके, वो हमारे साथ कोलेबरेट कर सके युद्ध की अवस्था में। तो यही एक्सरसाइज का मतलब होता है। और दूसरे देशों पर भी एक तरह से प्रेशर बनाता है कि एक दूसरे की स्ट्रेंथ को शो करता है। ठीक है, आगे बढ़ता है। और दूसरी कौन कौन सी एक्सरसाइज होती है इंडिया और यू एस ए के बीच में, एक होती है युद्ध अभ्यास, एक्सरसाइज युद्ध अभ्यास, ये आर्मी एक्सरसाइज है।
दूसरी होती है कोप इंडिया, ये भी एयरफोर्स एक्सरसाइज है। तीसरी होती है आपकी रेड फ्लैग, ये मल्टीलेटरल एयर एक्सरसाइज है यू एस ए की, यू एस ए कई देशों के साथ होती है, इसमें इंडिया भी शामिल है। और चौथी होती है आपकी मालाबार एक्सरसाइज, ये ट्राइलेटरल एक्सरसाइज है, कुछ दिन पहले हमने इसको डिस्कस भी किया था। ये ट्राइलेटरल नवल एक्सरसाइज, ये ध्यान रखना है, यहाँ पे नवल एक्सरसाइज है, इंडिया, यू एस ए और जापान के बीच में होती है, ठीक है। ये हमने डिस्कस कर ली कि कौन कौन सी एक्सरसाइज यू एस ए और इंडिया के बीच में होती है। तो यहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा नहीं पूछा जाएगा, सिर्फ ये कि एक्सरसाइज किन कंट्रीज के बीच में होती है, कहाँ पे कंडक्ट हुई थी, ठीक है। नवल एक्सरसाइज है, ये आपकी एयरफोर्स के बीच में कंडक्ट हुई एयर एक्सरसाइज है, आर्मी की एक्सरसाइज है, ये आपकी मिलिट्री की एक्सरसाइज, इस टाइप से क्वेश्चन बनेगा अगर बना तो, ठीक है। अगला आर्टिकल हमारा HIMDroneathonProgramme के बारे में। HIMDroneathonProgramme क्या है? देखो आप क्या जानते हैं, आज का टाइम टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी का टाइम है, और आज के टाइम में कि जो बड़ी बड़ी कंट्रीज, जो डेवलप कंट्रीज है, वो ड्रोन का बहुत ही लार्ज स्केल पे इस्तेमाल कर रही है, ठीक है। अब देखो कहीं पे ऐसी सिचुएशन हो जाती है जैसे कहीं पे लड़ाई हो रही है, युद्ध छिड़ा है, जैसे यू एस उसका रशिया और यूक्रेन का युद्ध अभी छिड़ा हुआ है, तो कई ऐसी जगह सिचुएशन होती है कि जहाँ पे आपका ड्रोन्स का इस्तेमाल बहुत ज़रूरी हो जाता है। इससे कई सारे फायदे होते हैं। एक, आपको आपकी जो जो ह्यूमन रिसोर्सेज है, यानी कि जान की खतरा नहीं होता, किसी भी आदमी को भेजना पड़ेगा ना, जो अपने पर्सनल है उनको भेजना पड़ेगा उस जगह पे, तो हो सकता है उन पे वहाँ पे अटैक हो जाए, मारे जाए, तो जान का खतरा होता है। तो आप बहुमूल्य, इंपॉर्टेंट और बहुत ही कीमती जानें बचा सकते हो, उसकी जगह ड्रोन को इस्तेमाल कर सकते हो। दूसरा, जहाँ पे आदमी नहीं पहुँच सकता वहाँ पे ड्रोन पहुँच सकता है। ये बहुत ऊंचाइयों तक, ड्रोन बहुत ऊंचाइयों तक पहुँचता है, बहुत दूरी तक ये आराम से पहुँच सकता है। ये बड़ी ही विकट परिस्थिति में, बहुत ही बैड कंडीशंस में ये आपके लिए क्या है ना, एकदम रियल टाइम आपको पिक्चर शो करता है, क्योंकि उसमें कैमरा लगा होता है, पिक्चर ये आपका पिक्चर सेंड कर सकता है, ठीक है। मतलब इसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छे फीचर होते हैं। तो ड्रोन का इसमें ये एक तरह का प्रोग्राम बना है, HIMDroneathonProgramme, ठीक है। अब ये जो प्रोग्राम है ये इंडियन आर्मी ने अनवील्ड किया है। इंडियन आर्मी ने अनवील्ड इसलिए किया है कि वो इस प्रोग्राम के जरिए एक तो अवेयरनेस, दूसरा जो हमारा मेक इन इंडिया प्रोग्राम है, मेक इन इंडिया में हम क्या करें, डिफरेंट डिफरेंट प्रोजेक्ट पे काम करें, डिफरेंट सेक्टर में काम करें कि उस सेक्टर में जैसे कि हमारा आपका मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में हम आत्मनिर्भर बन सके, सेल्फ रिलायंट बन सके कि जो भी चीज़ें हम बाहर से खरीद रहे हैं उसे हम बाहर से न खरीद के धीरे धीरे हम अपने इंडिया में उसे डेवलप करना शुरू कर दें, मैन्युफैक्चर करना शुरू कर दें, ताकि हमारा जो रिलायंस है अदर कंट्रीज पे बहुत ही कम हो जाए। तो इस वजह से हमने मेक इन इंडिया प्रोग्राम चलाया है, इसका बहुत फायदा देखने को भी मिल रहा है। मगर हम डिफेंस की जहाँ पे बात करते हैं तो ज़्यादातर डिफेंस का जो भी हमारे इक्विपमेंट होते हैं, म्यूनिशन होता है, एम्यूनिशन होता है, वो सारा हम बाहर से खरीदते हैं। जैसे रशिया हो गया, यू एस ए हो गया, यू के हो गया, बाहर से खरीदते हैं। तो इंडिया तीसरा बड़ा एक्सपोर्ट इम्पोर्टर है आपका, किसका, ये आर्मी वेपन्स का इम्पोर्टर है। तो ये जो चीज़ है, ये जो टैग है हमारा कि हम बहुत बड़े इम्पोर्टर है आर्मी वेपन्स के, आर्मी के जो आपके इक्विपमेंट्स होते हैं उनके, तो ये टैग हमें हटाना है एक तो। दूसरा, कि हमें इतना ज़्यादा डेवलप हो जाना है art of the state technology, यानी कि लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का यूज करके हमारी मेक इन इंडिया के अंदर हमें डिफेंस में मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ाना है, ताकि हम अपने लिए अपने ही पैसा लगा के अपने लिए डिफेंस को मजबूत कर सके। तो यहाँ पे इस प्रोग्राम को, जो ये एक तरह का प्रोग्राम है, ये मेक इन इंडिया का डिफेंस सेक्टर के लिए प्रोग्राम है। डिफेंस सेक्टर में हमारा मेक इन इंडिया यानी कि ड्रोन्स को खुद ही डेवलप करना और हाई टेक्नोलॉजी वाले, हाई एफिशिएंसी वाले ड्रोन को डेवलप करना। तो यहाँ पे यही लिखा है ये किस लाइन में है, यानी कि किसकी तर्ज पर है, किस उसको फुलफिल करता है, जो मेक इन इंडिया प्रोग्राम आपका डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग है उसकी लाइन पर है ये, ठीक है। तो यही क्या करता है, कैटलाइज करता है और प्रोवाइड करता है। कैटलाइज करना किस चीज़ को ज़्यादा बढ़ावा देना, ज़्यादा तेज कर देना, उसकी स्पीड को तेज करना। प्रोवाइड यानी कि रिसोर्सेज प्रोवाइड करता है, किसी पर फोकस करेगा, अपॉर्चुनिटीज़ पर फोकस करता है, जो कि इंडिया का ड्रोन इकोसिस्टम तैयार कराएगा। इससे ऐसा करने से क्या होगा, अगर आपने मेक इन इंडिया प्रोग्राम में ये ड्रोन सिस्टम को स्टेबल वो कर लिया, शामिल कर लिया, मिक्स कर लिया, तो इससे हमारा ये ड्रोन जो प्रोडक्शन का सिस्टम है, इकोसिस्टम है, इंडिया में तैयार हो जाएगा, जिसके अंदर हाई क्वालिटी के, हाई एफिशिएंसी के हम ड्रोन को है तैयार कर सकेंगे। Small drone, nano drone, micro drone, large drone, हर टाइप के हम साइज के ड्रोन तैयार कर सकेंगे, ठीक है। तो यही है जो हिम ड्रोन एथॉन आपकी जो प्रोग्राम है वो एक तरह से पैन इंडिया प्रोग्राम है, यानी कि ऐसा नहीं है कि आपके सिर्फ दिल्ली में ही, तो हर एक स्टेट में आपको इसको रिलीज किया जा रहा है, मतलब लॉन्च किया जा रहा है, ठीक है। ये सारे स्टेक होल्डर्स को कनेक्ट करेगा, जितने भी स्टेक होल्डर्स, जैसे कि डिफेंस से हो गए, आपके गवर्नमेंट से हो गए, डिफेंस सेक्टर हो गया, प्राइवेट प्लेयर्स हो गए, आपकी स्टेट गवर्नमेंट होगी, सेंट्रल गवर्नमेंट होगी, और आपकी इवन और भी सारे जो आपके सिविल्स को भी एक वो करेगा, रिसर्चर्स को वो करेगा, मतलब वो करेगा, मिलाएगा, मतलब एक प्लेटफॉर्म पर लेकर आएगा, अकेडमिया को लेकर आएगा, डेवलपर जो सॉफ्टवेयर डेवलपर, क्योंकि सॉफ्टवेयर डेवलपर भी चाहिए ना, क्योंकि आप टेक्नोलॉजी का यूज नहीं करोगे तो आप मतलब बहुत ज़्यादा प्रीमिटिव स्टेज वाली प्रैक्टिसेस को अपनाओगे, तो इंडस्ट्री को भी होगी, क्योंकि इंडस्ट्री बहुत ज़रूरी है जो इसको डेवलप करेगी, ठीक है। ये ड्रोन मैन्युफैक्चरिंग में तो यही सब इसमें बोला गया है। जहाँ पे ये देखो छोटा सा बोला, ऑटोनोमस सर्विलेंस करेगा, सर्च एंड रेस्क्यू ड्रोन्स बनाएगा, हैवी लिफ्ट लॉजिस्टिक ड्रोन बनाएगा, जिससे कि आप बड़े बड़े सामान को, हैवी सामान को एक जगह दूसरी जगह ले जा सके। जैसे कि आपकी कोविड की दवाइयाँ एक जगह से दूसरी जगह ले जानी थी, कोविड नाइन्टीन फैला तो आदमियों का आना जाने पर पाबंदी थी, तो ड्रोन्स बहुत काम आए, ठीक है। डेवलप कंट्रीज में, इंडिया में भी कई जगह ड्रोन्स, और आपका एक तरह से drone ambulance, drone as a ambulance की तरह काम करेगा दवाइयों को पहुँचाने में, ठीक है, और भी कई सारी चीज़ों को पहुँचाने में, ठीक है। नैनो और माइक्रो ड्रोन बनाए जाएंगे और इसकी डिफरेंट डिफरेंट टाइप की कैटेगरी जो भी बनाई जाएगी उसको अनाउंस किया जाएगा। ये इसकी एक्टिविटी है कि यूजर्स और डेवलपर एजेंसी जो होगी उनके बीच में एक तरह से इंटरेक्शन क्रिएट होगा, ये सब इसमें बताया गया है, ठीक है। तो जो एजी अगला आर्टिकल जो हमारा A G M eighty eight H A R M missile के बारे में, ठीक है। ये जो है अभी यू एस ने क्या है, ये न्यूज में इसलिए आई है कि यू एस ने अनाउंस ये किया कि जो A G M eighty eight HARM missile है ये यूक्रेन को सप्लाई करेगा, यानी कि यूक्रेन को दे रहा है। और यूक्रेन को क्यों दे रहा है? क्योंकि यूक्रेन जो है अपनी मिलिट्री कैपेबिलिटी की अगर उसकी बात करें तो बहुत ही ज़्यादा वीक है, उसके पास उतनी कैपेसिटी नहीं है कि वो रशिया जैसी बड़ी कंट्री का और बड़ी डिफेंस डि, डि, मतलब मिलिट्रीली पावरफुल कंट्री की मतलब वो उससे फाइट कर सके। तो उसको क्या है, यू एस यू एस आप जानते हैं यू एस किसके, रशिया के एंटी रहता है, तो यू एस दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है। तो अब ये रशिया यूक्रेन किसका दुश्मन है, रशिया का। तो अब यू एस से भी रशिया, तो रशिया का दुश्मन, तो अब यूक्रेन और रशिया यूक्रेन और यू एस क्या है, दोस्त है। तो इसको ये क्या मिलिट्री इक्विपमेंट सप्लाई कर रहा है जिससे कि ये उसके फ्रंट पे आकर उससे लड़ सके। तो ये हाई टेक्नोलॉजी के इक्विपमेंट, हाई टेक्नोलॉजी मिसाइल इसे सप्लाई कर रहा है, गन सप्लाई कर रहा है, बॉम्ब सप्लाई कर रहा है, मिसाइल सप्लाई कर रहा है। तो जो यहाँ पे आप पिक्चर में देख रहे हैं ये है A G M eighty eight missile, ठीक है। ये आपका जो फाइटर जेट्स होता है उनके साथ अटैच कर दी जाती है और वहां से लॉन्च कर सकते हैं हम, जिससे कि बड़ा फायदा पहुंचेगा। इसमें क्या है कि इस तरह से डिजाइन की ये ट्रैक कर सकती है और डिस्ट्रॉय करती है। जो रेडार सिस्टम होता है ना दुश्मन देश के, जो ट्रैक कर लेते हैं आपके जेट्स को, फाइटर जेट्स को, तो उनको ये रेडार को आपका क्या वहां पर घुस जाएगा, उसके अंदर घुस के तो उसे वो डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। तो थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हो। जो एक्रोनिम है हरम है, जो हरम वैसे तो जो उर्दू लैंग्वेज में होते हैं, जहाँ पे ये पहले जो ये मुगल टाइप होते थे, जो आपके मुस्लिम रूलर्स थे, तो वो क्या ना हरम होता था उनके। हरम में मतलब औरतें होती थी, जो जो भी औरतें उन्हें पसंद आ जाती थी वो सभी औरतों को अपने मतलब सेक्सुअल प्लेजर के लिए, घर के काम काज के लिए और भी कई सारे कामों के लिए, अपनी जो महारानी जो उनकी वो होती थी, बेगम होती थी, उनकी सेवा पानी के लिए वो औरतों को रख रखते थे। तो उस हरम में बहुत सारी औरतें रहती थी, दो या दस या पाँच सौ हज़ार नहीं कई हज़ार औरतें रहती थी, मतलब डिफरेंट डिफरेंट साइज के हरम होते थे। तो ये जो हर्म है, हार्म कह सकते हो उसे, ये हार्म है, ये A G M eighty eight HARM जो है एयर टू सरफेस मिसाइल है कि ये अब जैसे फाइटर जेट तो धरती पे नहीं उड़ेगा ना, ये एयर में ही उड़ेगा, आकाश में उड़ेगा। अब ये आकाश में इसके साथ अटैच है मिसाइल, तो आकाश से लॉन्च ही की जाएगी ना। और जो आपका वो रडार सिस्टम है आ, किसी भी दुश्मन देश का, जैसे कि अब यूक्रेन का दुश्मन कौन है, रशिया। अब रशिया की कंट्री में घुस के या रशिया के बॉर्डर पे जाके वहाँ पे मिसाइल दागना है, तो वहाँ का जो उनके रडार सिस्टम है उनमें दागेगा ना मिसाइल तो यूक्रेन। तो जो रडार सिस्टम में प्रॉब्लम क्या होती है, रडार इसलिए यूज किया जाता है ना ताकि दुश्मन देश से कोई अगर आ रही है, रॉकेट आ रही है, मिसाइल आ रही है, तो उनको डिटेक्ट करके तो ऊपर से ही एयर टू एयर डिस्ट्रॉय किया जा सके। तो अब ये रडार सिस्टम को जब वो कर देगा डिस्ट्रॉय, तो इससे मतलब काफ़ी नुकसान होगा, जो डिफेंस सिस्टम है रशिया का उसको काफ़ी नुकसान होगा। तो यही बताया गया जो हार्म है A G M eighty eight HARM जो एयर टू सरफेस मिसाइल है, ये high speed anti radiation missile है। देखो जो हार्म है इसकी फुल फॉर्म क्या है, high speed anti radiation missile, यानी कि एच से बन गया हाई स्पीड, ए से बन गया एंटी, are से बन गया रेडिएशन, एम से बन गया मिसाइल। तो high speed anti radiation missile है, यानी कि बहुत हाई स्पीड से चलेगी और ये रेडिएशन जो होता है उसको मतलब डिटेक्ट नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो ये टैक्टिकल वेपन बताया जा रहा है जिसे फायर किया जाता है फाइटर एयरक्राफ्ट से, जो आपकी फाइटर एयरक्राफ्ट है जो हम उड़ते हैं, ठीक है। इसकी कैपेबिलिटी ये है, ये डिटेक्ट करेगा और उसके दुश्मन देश के रडार में रेडिएशन जो एमिट होता है उसमें घुस जाएगा और उसे रडार स्टेशन को क्या है डिस्ट्रॉय कर देगा। तो ये surface to air detection capabilities ये रखता है, ठीक है। इसके बारे में थोड़े से और फीचर जान लेते हैं कि चार चौदह मीटर की इसकी लेंथ होती है, जिसमें से दस इंच दस इंच इसकी डायमीटर है और इसका वेट तीन सौ साठ के जी होता है। ये वार हेड्स लेके जा सकता है, जिससे रडार टारगेट्स, जो इसके टारगेट्स होते हैं, रडार होते हैं ना, वहाँ पे टारगेट कर सकता है। ये anti radar homing seeker broadband R F antenna and receiver इसके पास भी होता है कि आपके ब्रॉडबैंड जो आर एफ यानी कि आपकी जो आपकी आ, ये आर एफ होती है, रेडियो फ्रीक्वेंसी वाली जो एंटीना होता है रिसीवर, इसके पास ये होता है, ठीक है। और सॉलिड स्टेट डिजिटल प्रोसेसर भी होता है, यानी कि ये टेक्नोलॉजी का भी इस्तेमाल कर रहा है, ठीक है। इसकी रेंज जो है सौ किलोमीटर की इसकी मारक क्षमता है, कहने का मतलब सौ किलोमीटर की रेंज में ये अपना मिसाइल को प्रोजेक्ट कर सकता है, ठीक है। अगला आर्टिकल हमारा LangyaHenipavirus के बारे में। देखा, एक तो आपने पढ़ा था नीपा वायरस, ठीक है, वायरस तो आप जानते हो, नीपा वायरस, अब ही जोड़ दो तो यह बन जाएगा हेनिपा वायरस। अब ये लंगैया क्या है इनके बारे में जानते हैं, LangyaHenipavirus अभी न्यूज में है। तो ये एक तरह का नोवेल वायरस है, न्यू वायरस है, नोवेल मतलब एकदम ब्रांड न्यू वायरस है। तो एक नोवेल वायरस जो LangyaHenipavirus है, ये नोवेल वायरस है, ये नोवेल वायरस का केस देखने को मिला है। इसे शॉर्ट फॉर्म में आप ले भी बोल भी बोल सकते हो। इसका कहाँ पर देखने को मिला है, शैंगडोंग और हिनान में। ये किसके प्रोविंसेस है, इन किसके स्टेट है, चाइना के स्टेट है। तो जाहिर सी बात है आपका ये जो कोविड नाइन्टीन वायरस था वहाँ से ही निकला और कई सारे वायरस वहाँ से ही निकले। तो आपके शैंगडोंग और हिनान प्रोविंस में जो चाइना के हैं वहाँ पे इसका वो क्या नाम उद्गम या वहाँ पे इसका जन्म देखने को मिला है, वहाँ पे इसका स्प्रेड देखने को मिल रहा है। तो याद रखिए लंगैया LangyaHenipavirus, लंगैया बोल दो, लैंगिया बोल दो, जो भी आपके मन में है वो बोल दो, बस नाम सामने आ जाएगा तो ऑप्शन हमारा राइट क्लिक हो जाएगा, उसकी टेंशन ना लो कि नाम क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। ये पिक्चर है इसकी कि ये आपकी जो हेनिपा वायरस है, LangyaHenipavirus, ये पिक्चर रियल पिक्चर है, ठीक है, ठीक। अब इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। ये अभी नया नया डिस्कवर किया गया है, ये फाइलोजेनेटिकली डिस्टिंक्ट हेनिपा वायरस है, ठीक है, ठीक है। इसके जो रिसेंट आपकी स्टडी है उसमें क्या बताया गया है, ये जूनोटिक हेनिपा वायरस है। जूनोटिक हेनिपा वायरस जो जानवरों से फैलता है, जैसे कि आपके समुद्री जीव हो गए और जो आपके स्थल के जीव हो गए, धरती पर रहने वाले जीव हो गए, उनसे फैलता है। और ये पेशेंट को मतलब फेब्राइल बना देता है, जो चाहे फेब्राइल मतलब कमजोर बना देता है जो चाइना में, ठीक है, जो फेब्राइल पेशेंट यानी प्रोन होता है, ज़्यादा कमजोर पेशेंट होते हैं, उनको ज़्यादा ये क्या कर रहा है, अटैक कर रहा है। और ये जो स्टडी है किस में पब्लिश की गई थी, जो New England Journal of Medicine उसमें पब्लिश की गई थी, तब ये पता लगा दुनिया को, ठीक है। अब देखिए नीपा वायरस और हैंडा वायरस के बारे में यहाँ पर थोड़ा सा जिक्र किया गया, उसका मेंशन किया गया है। ये किस दोनों, ये जो दोनों वायरस है किस फैमिली से बिलोंग करते हैं, ये पैरामाइक्सोविरिडी फैमिली से बिलोंग करते हैं, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन अगर आ जाए तो पूछ हो सकता है, बस आपको याद हल्का सा होना चाहिए, एक बार पढ़ा हुआ है ना आपने तो एग्जाम में क्वेश्चन आपका हो जाएगा। तो जो हेनिपा वायरस है वो भी इसी फैमिली से बिलोंग करता है। तो कहने का मतलब नीपा वायरस, हेंड्रा वायरस और हेनिपा वायरस। तो जो ये नीपा था, तो नीपा यहाँ से ही निकलता है। जब नीपा वायरस इससे बिलोंग कर रहा है तो आपका हेनिपा भी ज़्यादा चांसेस होंगे इससे बिलोंग करेगा, नाम मिलता जुलता है। तो अगर क्वेश्चन में आ जाए हेनिपा और नीपा किस फैमिली से बिलोंग करता है, तो आंख बंद करके पैरामायोक्सीविरिडी फैमिली से ये बिलोंग करता है और हेंड्रा वायरस भी इसी से बिलोंग करता है। ये जो फैमिली है सिंगल स्टैंडर्ड आर एन ए की फैमिली है। जो आपका वायरस होता है ना सिंगल स्टैंडर्ड आर एन ए, एक तो आपने हेलिकल देखा होगा इस टाइप का, ठीक है, इस टाइप का वो होते हैं ना, इस टाइप के आपने जो आर एन ए डी एन ए होता है उस टाइप का वो देखा होगा। ये तो हो गया आपका डबल स्टैंडर्ड, और एक होता है आपका खाली सिंगल स्टैंडर्ड, इसी टाइप का होगा, एक ही इसमें फीता टाइप होगा, एक ही वो आपका रिबन टाइप होगा। तो वो single stranded R N A virus कहलाते हैं, जिसके अंदर इस तरह की स्ट्रक्चर होती है, ठीक है। ये पैरोक्सीविरिडी फैमिली का है जो single stranded R N A virus होता है, इसके अंदर जो डिफरेंट वायरल इन्फेक्शंस को भी जन्म देता है, इसमें यह बताया गया है। और इस वायरस में क्या, किसके ये वायरस किन किन चीज़ों में पाए जाते हैं, बैट्स में जो चमगादड़ होता है, रोडेंट कुतरने वाले जीव जंतु जैसे कि आपका चुकंदर हो गया, जैसे कि आपका ये चूहे हो गए या खरगोश हो गए, इनमें पाया जाता है। ये कुतरते हैं ना चीज़ों को, ठीक है। श्रू जो चुकंदर होता है उनमें पाया जाता है, और इन्फेक्टेड ह्यूमन में भी ये आपके मिल सकता है। अगर आपका कोई ह्यूमन इन्फेक्टेड है तो क्योंकि वो कमज़ोर हो चुका है उसका इम्यून सिस्टम, तो उसका ज़्यादा चांस है कि उसमें ये अगर वो टच में आता है तो उसमें ये टच में आने से ट्रांसफ़र हो जाएगा ह्यूमन में। तो ये इसमें बोला गया है। और ये बहुत ही फैटल डिसीज है। सो क्यों हो जाती है फैटल डिसीज? फैटल डिसीज इसलिए हो जाती है कि जिस चीज़ का कोई इलाज हो। रामानुजन टी बी, ये हमारे विवेकानंद जी टी बी की बीमारियों से मर गए, और ये रामानुजन एग्जैक्ट नहीं कह सकता कौन सी बीमारी से मरे, मगर वो ऐसी बीमारी थी शायद टी बी या दमे की बीमारी से ही मरे रामानुजन। इतनी कम उम्र में, पैंतीस छत्तीस बत्तीस तैंतीस की उम्र में मरे, इतने बड़े साइंटिस्ट वर्ल्ड के थे वो, हैं। तो वो उस टाइम पर देखो आज टी बी, अगर किसी को टी बी है और आपकी ऐसी स्टेज में भी है ना कि जो मिडिल स्टेज में पहुंच गया फिर भी वो ठीक हो जाता है, तो आज इलाज संभव है। आज बीमारियों का इलाज काफ़ी हद तक संभव है, कई सारी बीमारियों को जो बड़ी बीमारी नहीं है तो किसी को, मगर उस टाइम पे आज से कई सौ साल पहले बीमारियों का इलाज कहीं का संभव नहीं था, तो इसलिए ज़्यादा घातक हो जाती थी। तो ये घातक क्यों है? ये घातक इसलिए कि इसमें कोई वैक्सीन नहीं है, बस इसको केयर की ज़रूरत है, ठीक है, इसको केयर की ही ज़रूरत होती है इसमें, ठीक है। अगली जो हमारी बीमारी के बारे में Vasculitis, ठीक है। ये जो आपको दिख रहा है ना, ये आपका हॉलीवुड का एक्टर है, ठीक है, आप जानते हो, हो सकता है आप जानते हो, इसका नाम है एस्टन कुचर, ठीक है। इनको ये इस तरह की बीमारी हो चुकी है, Vasculitis कुलिटिस बीमारी हो चुकी है। ये बहुत ही super rare form of vasculitis है, ठीक है। इनको जो है बीमारी है, इसमें क्या हो गया कि इनकी जो है आंखों की दृष्टि, देखने की दृष्टि कम हो रही है, सुनने की पावर कम हो रही है, और इनके लड़खड़ाना, इनका इक्विलिब्रियम नहीं बन पाता है। अभी इनकी क्या स्टेटस है वो तो इंटरनेट से चेक किया जा सकता है। तो अब इस बीमारी के बारे में पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन ये तो नहीं आएगा ना कि एस्टन कुचर को कौन सी बीमारी, बस यही पूछा जाएगा Vasculitis बीमारी इससे बिलोंग करते हैं। एक ऑप्शन दे देगा इसमें क्या है, ब्लड वेसल्स में इन्फ्लेमेशन होता है, इसमें क्या है फिर स्वेलिंग आ जाती है, या इसमें डाइजेस्टिव सिस्टम पे इफेक्ट पड़ता है, जॉइंट्स में पेन होता है, नहीं होता है, कुछ भी बोल देगा इसमें। तो अब वो आपको बताना होगा हाँ इसमें ये चीज़ होती है, तो ये इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। तो इसमें क्या होता है, जो Vasculitis बीमारी है इसमें क्या है, इन्फ्लेमेशन होता है। इन्फ्लेमेशन होता है मतलब जलन, जो आपके ब्लड वेसल्स होते हैं, जो नसें होती है जिनमें खून दौड़ रहा है, चाहे वो सिर की हो, से हेड की हो, हाथों की हो, पैर की हो, हार्ट की, जहाँ की भी है, जिसकी भी हो, लंग्स की, किसी की भी हो, जो ब्लड वेसल जिनके अंदर खून दौड़ रहा है, जो बालों से बहुत पतली है और मोटी भी है, जो मोटी नसें होती खून दौड़ रहा है, तो उनको ब्लड वेसल्स बोलते हैं आपकी साइंटिफिक लैंग्वेज में। तो उन ब्लड वेसल्स में जलन होनी शुरू हो जाती है, ठीक है। तो इन्फ्लेमेशन में क्या होता है, जो आपका नेचुरल रेस्पॉन्स सिस्टम होता है, बॉडी का जो इम्यून सिस्टम होता है, किसी भी इंजरी लगने पर, वो इन्फेक्शन लगने पर क्या है ना, वो उसके इफेक्ट को कम करता है, जो इन्फ्लेशन के इफेक्ट को कम करता है। मगर यहाँ पे क्या है, जब आपका बॉडी का इम्यून सिस्टम कम हो जाता है तो इन्फ्लेशन से वो ठीक नहीं हो पाता है। इसमें क्या हो जाता है कि वो जो आपकी नस है वो स्वेल अप कर जाती है और कई बार फट जाती है, इससे ब्रेन हेमरेज होने का भी डर रहता है। तो जो इसके क्या क्या आपके सिम्टम्स वो सिम्टम्स हो सकते हैं या क्या हो सकता है, देखो आपका नर्वस सिस्टम फेल हो सकता है, स्ट्रोक हो सकता है, हार्ट में कौन कौन सी प्रॉब्लम हो सकती है, माइकोकाइडल हो सकती है, इन्फेक्शन हो सकता है, हाइपरटेंशन हो सकता है। डाइजेस्टिव सिस्टम में क्या प्रॉब्लम आ सकती है, आपका जो पोटी आती है यानी कि आपका जो स्टूल है वो ब्लडी हो सकता है, यानी कि उसमें ब्लड आ सकता है, एब्डोमेन में यानी पेट में पेन हो सकता है, जॉइंट्स में पेन रहेगा, आर्थराइटिस की बीमारी हो जाएगी, स्किन आपकी पुरपारा स्किन टाइप हो जाएगी, पल्पेबल स्किन हो जाएगी जिसपे अलग अलग आपके यानी कि वो का रेड रेडिश हो जाएगी, ठीक है, वो दर्द रहने लगेगा, ठीक है। आपको और सिम्टम जैसे फीवर आएगा, सिर में दर्द रहेगा, आप कमज़ोर होना स्टार्ट हो जाओगे, मसल्स में पेन रहेगा, किडनी में प्रॉब्लम आ जाएगी, ठीक है, लंग्स में आपकी वो कफ में ब्लड आ सकता है, लंग्स में प्रॉब्लम आ सकती है, इन्फेक्शन हो सकता है, नोज से खून आ सकता है और आंखों की जो रोशनी है जा सकती है या कम हो सकती है। तो ये ऐसे इसके सिम्टम्स होते हैं, ये बीमारी है। किसी को उसको Vasculitis जो बीमारी होगी तो काफ़ी खतरनाक बीमारी है, ठीक है। अगला आर्टिकल हमारा KatchalIsland के बारे में। KatchalIsland सबसे पहले तो ये देख लीजिए कहाँ है, क्योंकि इसकी इंपॉर्टेंट जो इसकी लोकेशन है वो जानना बहुत जरूरी है। क्वेश्चन में ये आ जाएगा कि लोकेशन क्या है, लोकेशन ही पूछी जाती है, ये नहीं पूछा जाए क्यों न्यूज में आया, ठीक है। देखो जो आपको ग्रीन वाला पोर्शन दिख रहा है, ये ये हुआ, ये हुआ, ये सब हुआ, ठीक है, तो ये क्या है, ये KatchalIsland ही है, जो पूरा आपको दिख रहा है सारा KatchalIsland है। और जो आपको ऑरेंज पोर्शन दिख रहा है यहाँ पे ये मैनग्रोव्स है, क्योंकि आप आइलैंड को क्या समझते हो, आइलैंड बहुत ज़्यादा एक आपका पूरा एक बहुत ही डाइवर्स बायोडाइवर्सिटी का एक बहुत ही हेल्दी इकोसिस्टम होता है। वहाँ पे मैनग्रोव्स होते हैं, आपके वाइल्ड लाइफ सेंचुरी होती है, आपके वेटलैंड्स होते हैं, वाटर बॉडीज होती है, और भी बहुत सारी flora and flora and fauna बहुत ही ज़्यादा हेल्दी कंडीशन में होता है ऐसी जगह जहाँ पर इस तरह की, क्योंकि ह्यूमन का इंटरफेरेंस बहुत कम होता है और आपकी नेचुरल ब्यूटी होती है वहाँ पर। तो यहाँ पे जो ये आपका मैनग्रोव है ये आपको ऑरेंज कलर में दिखाया गया। अब इसकी लोकेशन को पता करते हैं। देखिए ये आपका अंडमान निकोबार है। अंडमान निकोबार कहाँ पे, इंडियन आइडल आइलैंड में है, ठीक है। उसकी कैपिटल क्या, पोर्ट ब्लेयर है। ये आपका ये ये वाला अंडमान है, ये इसको अंडमान जो आइलैंड का जो पूरा समूह है, आर्किपेलागो है, उसको आपको अंडमान आइलैंड बोल रहे हो। और जो नीचे वाला है आपका क्या बोल रहे हो, उसे निकोबार आइलैंड बोल रहे हो। अंडमान निकोबार आइलैंड में भी क्या ब्रेकेज है, ब्रेकेज कैसा है, ऊपर आपका एक अलग है, ये नॉर्थ अंडमान हो गया, मिडिल अंडमान हो गया, ये आपका लोअर अंडमान हो गया, ठीक है। ये पोर्ट ब्लेयर होगी इसकी कैपिटल, ठीक है। लिटिल अंडमान हो गया यहाँ पे, ये आपका कार निकोबार है, ये वाला है ना कार निकोबार है, ठीक है। ये निकोबार आइलैंड हो गया, ये बोंग पाका हो गया, ये नैन कोई कोमी हो गया। यहाँ पे जो आप दिख रहे हैं ना ये वाला, ये ये आपका KatchalIsland है और नीचे ग्रेट निकोबार है, लिटिल निकोबार यहाँ पे, ठीक है। तो हमें कैचल की पोजीशन को जानना है। कैचल की पोजीशन निकोबार आइलैंड में, ठीक है, यहाँ पे है नीचे, यानी कि ग्रेट निकोबार या लिटिल निकोबार आइलैंड के ऊपर और निकोबार आइलैंड जो है उसके जस्ट नीचे। तो इसकी लोकेशन ये होगी, ये इंडियन सी में है, यानी कि अंडमान निकोबार आइलैंड में है। तो ये आपने देख लिया, जान ली इसकी लोकेशन। अब हम पढ़ते हैं कि, कि न्यूज में क्या, नासा ने अपनी स्टडी से सैटेलाइट से देखा जो मैनग्रोव है ना, ये आपके ऑरेंज कलर में आपको दिख रहा है, इनका यहाँ पे जो है लॉस देखने को मिला है बहुत ज़्यादा, क्योंकि जितने मैनग्रोव पहले थे उसकी सैटेलाइट इमेज से देखने को मिला इतने मैनग्रोव का कवर बचा नहीं है, यानी कि बहुत कम बचा है, ठीक है। ये इंडिया का पार्ट है, जो निकोबार आर्किपेलागो है वो इंडिया का पार्ट है, ये तो मैंने बता ही दिया है। नब्बे परसेंट मैनग्रोव जो कवर है वो वेस्ट हो चुका है, लॉस्ट हो चुका है, जो किस वजह से इंडिया इंडियन जो ओशन में सुनामी आती है, जैसे कि निकोबार आइलैंड पर सुनामी आ गई, वो इंडियन ओशन के अंदर ही तो वहाँ सुनामी आ गई, तो इस वजह से यहाँ पे लॉस्ट हो चुका है। इसलिए ये क्या है, KatchalIsland न्यूज में है। KatchalIsland की लोकेशन इंपॉर्टेंट है। KatchalIsland को पहले तिहान्यू आइलैंड के भी नाम से भी जाना जाता था, मगर अभी KatchalIsland के नाम से जाना जाता है। KatchalIsland में कौन कौन रहते हैं, कौन कौन सी टाइप्स रहती है, इसमें निकोबारी टाइप्स रहती है और तमिलियंस रहते हैं जो माइग्रेट होकर आपका निकोबार में आ गए थे, ठीक है। अगला आर्टिकल हमारा BhitarkanikaNationalPark के बारे में। देखिए अभी जो एक्सपर्ट है, जो साल्ट वाटर क्रोकोडाइल्स होते हैं उनके ऊपर जो एक्सपर्ट थे, जो उनके ऊपर स्टडी करते थे, उन्होंने ये पाया कि पार्क जो है, जो आपका ये BhitarkanikaNationalPark है, ये बी एन पी है, ये इसका सैचुरेशन पॉइंट आ चुका है। सैचुरेशन पॉइंट हर तरह की दृष्टि से सैचुरेशन पॉइंट आ चुका है कि इससे ज़्यादा अब वहाँ पे क्या वो आ, क्या नाम है, जो भी वहाँ पे फ्लोरा एंड फौना है उसको एडजस्ट नहीं कर सकता। दूसरा, ह्यूमन इंटरफेरेंस को एडजस्ट नहीं कर पाएगा, और भी कई सारी ऐसी क्लेमाइटीज होती है उसको एडजस्ट नहीं कर पाएगा। तो एक तरह से कहते हैं ना कि सैचुरेशन पॉइंट आना, उसके बाद बस वो चीज़ एडजस्ट नहीं की जा सकती। सुनी जैसे कि अब कई लोग बहुत बोलते रहते हैं बोलते रहते हैं, आदमी सुनता रहता है सुनता रहता है, एक टाइम ऐसा आ जाता है जब आदमी बोर हो जाता है, भर जाता है अंदर से, कहता है भाई बस अब इससे ज़्यादा मत बोल, मैं पक गया हूँ, मेरा दिमाग फटने को हो रहा है। तो उसका सैचुरेशन पॉइंट आ गया सुनने का। यानी कि इसी तरह से किस चीज़ का सैचुरेशन पॉइंट, यानी फुल्ली वो कंप्लीट होगी जिस चीज़ को वो ग्रहण कर रही थी, ठीक है। तो यही बोला कि जो सैचुरेशन पॉइंट आ गया है ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है फ्यूचर में, ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है ही है, और इसकी वजह से बहुत बड़ा नुकसान होगा यहाँ जो बी एन पी को। ये पूरा जो पिक्चर ग्रीन ग्रीन दिख रही है बी एन पी है, इसके अंदर कई सारी चीज़ें हैं, ठीक है। इसे एड्रेस करना बहुत ज़रूरी है, अगर एड्रेस नहीं किया तो बहुत बड़ा कॉस्ट इसका देखने को मिलेगी। तो इसके बारे में जान लेते हैं। सेकंड लार्जेस्ट मैनग्रोव फॉरेस्ट है इंडिया का, ठीक है, और ये रामसर साइट भी है। इसे BhitarkanikaNationalPark का दर्जा, यानी कि इसका नाम उन्नीस सौ अट्ठानवे में दिया गया था, उससे पहले जस्ट पार्क था, ठीक है, इसका कोई नाम नहीं था, कोई पहचान नहीं थी, मगर उन्नीस सौ अट्ठासी सॉरी अट्ठासी में इसे BhitarkanikaNationalPark का नाम दे दिया गया था। अब इसको देखें तो इसकी लोकेशन, इसकी लोकेशन जो है आपकी एस्चुरी जो होती है, ये ब्राह्मणी जो एस्चुरी है, भीतर भितरानी एस्चुरी और धमरा एस्चुरी और महानदी, जो पूरा रिवर सिस्टम है इनका एस्चुरीज का और रिवर्स का, ठीक है, तो रिवुलेज जो है तो उसमें ये पूरी फैली हुई है, ठीक है, उससे एक तरह घिरी हुई है, फैली हुई है महानदी रिवर सिस्टम के और भीतर भितरनी और धमरा और ब्राह्मणी जो रिवर पूरा सिस्टम है, ड्रेनेज ड्रेन एरिया है पूरा, उसमें पूरी फैली हुई है, ठीक है, रिवर सिस्टम है। और कहाँ पर लोकेटेड है? केंद्रपारा डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। और केंद्रपारा डिस्ट्रिक्ट कहाँ पर? उड़ीसा में, यानी कि BhitarkanikaNationalPark कहाँ पर है? उड़ीसा में है। अब उड़ीसा की फाइनेस्ट बायोडाइवर्सिटी हॉट स्पॉट में से एक आपका हॉट स्पॉट है। ये फेमस किस लिए? मैनग्रोव्स के लिए, माइग्रेटरी बर्ड्स के लिए, टर्टल्स के लिए, एस्चुराइन जो क्रोकोडाइल्स हैं, यहाँ पे तीन टाइप के क्रोकोडाइल्स पाए जाते हैं, मगर पाए जाते हैं, साल्ट वाटर क्रोकोडाइल पाए जाते हैं और आपके फ्रेश वाटर क्रोकोडाइल पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये तीन तरह के क्रोकोडाइल पाए जाते हैं, ठीक है। और और भी बहुत सारी क्रीक्स हैं यहाँ पे, तो उनके लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। और ये बोला गया है लगभग सत्तर परसेंट जो कंट्री के एस्चुराइन है या साल्ट वाटर क्रोकोडाइल है, उनको यहाँ पे ये रखता है, उनको यहाँ पे घर मिला हुआ है। कहने का मतलब वो यहाँ पे रहते हैं, सत्तर परसेंट जो आपके एस्चुरीन है वो यहाँ पे रहते हैं, इसमें यही बोला गया।
ठीक है। अब ये प्रोटेक्ट प्रोटेक्टेड एरियाज की बात कर ली, इसमें कौन कौन से protected protected areas, Bhitarkanika national park हो गया, भितरकनिका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी होगी और गहीरमाथा मरीन सेंचुरी होगी, ये है। और यहाँ पर इसकी लोकेशन देख लो, उड़ीसा ये है, ये छत्तीसगढ़ हो गया आपका, वेस्ट बंगाल हो गया, इधर आपका क्या हो गया तेलंगाना हो गया, नीचे आंध्र प्रदेश आ जाएगा, ठीक है। ये सब आपके ये है। तो यहाँ पर आप देख भी रहे होंगे पिक्चर में, यहाँ पर Satkosia tiger reserve wildlife sanctuary ये वाली जो आप देख रहे हो, यहाँ पर आपकी खाला खालासुनी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और भद्रामा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी होगी, यहाँ पर देवगढ़ी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी होगी, सुनाबेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी होगी, Kariapat wildlife sanctuary, Kotgarh wildlife sanctuary, Lakdi valley wildlife sanctuary और Chandrika Dampara wildlife sanctuary, Balukhand Konark wildlife sanctuary, Nandankanan wildlife sanctuary, ठीक है। ये आपने नाम कहीं ना कहीं कभी ना कभी सुने होंगे अगर आप सही से तैयारी कर रहे हो। हथगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है, कप कपलास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और ये यहाँ पे भितरकनिका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और इस Similipal tiger reserve wildlife sanctuary का तो आप नाम सुनते ही रहते हो, ठीक है। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी डिस्कशन, इस डिस्कशन में इतना ही। Thank you, thank you very much for discussion.